है गाइस वेलकम बैक टू इनदर वीडियो एंड दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक दम नए नए ताजे ताजे खवर की वो है इंटल की तरफ से इंटल ने आठ अक्टूबर को साड़े साथ पज़े एक इविंट लॉंच किया था जिसके अंदर उ तो देखते रहिए पूरा वीडियो मैं इसके बारे में आपको सारब कुछ बताऊंगा कि क्या मदबोर्स आप यूज कर सकते हैं क्या स्पेसिफिकेशन से एंड क्या एच्पेक्ट कर सकते हैं हम इन सीप्यू से गिववे लाइव है आप लोग जीच सकते हैं तीन जाएगा जहां पर आप लोग इस गिववे में हिस्सा ले सकते हैं डू सब्सक्राइब अगर आप लोग एक नया गेमिंग माउस और माउस पैट चाहिए तो स्टे ट्यून प्रेस्ट बेल आइकन और यूट्यूब आप और नेवर मिस एनी अफडेट फ्रम इंडिया का एक मात्र ऐसा टेक चैनल है जो आपको सचाही बताता है ना कि कुछ ऐसी चीज़े जिससे आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम्स हो यह सारे ऑपिनियन्स मैंने खुद के एक्स्पीडियन्स से बने हैं और मेरे बेंच्पार्क्स काफी डेडिकेटेडली किये ज 18 में उन्होंने दिखाया था उसके बारे में भी बताया वो है जियॉन का नया सर्वर प्रोसेसर जिसके अंदर हमको 28 स्कोर एंड 56 थ्रेड्स तक मिलेंगे बट यह वीडियो उसके ओपर नहीं है अगर आप लोग चाहते हैं कि उस चीज़ के उपर भी मैं आप लोगों को हूँ तो definitely मुझे description में बताइए मैं फिर 28 स्कोर वाले CPU को भी cover करूँगा उसके अलावा हम लोग बात करेंगे Intel के नए mainstream market के CPUs के बारे में यह तीन CPUs उन्होंने release किया है पहला है i9 9900 के जी हाँ mainstream market में पहली बार Intel ने i9 series का CPU launch किया है and this is going to be the best gaming processor in the world period यह Intel के खुद के वर्ड से इसके अलावा उन्होंने इसका जो packaging जो कुछ दिन पहले leak भी हुआ था वो भी launch किया है जिसके अंदर उन्होंने एक hexagonal design में इस CPU को pack किया है and वो देखने वे भी काफी अच्छा ह definitely Ryzen Threadripper के अच्छे packaging को देखते हुए उन्होंने इस packaging की तरफ जाने का फैसला किया है तो अब बात करते हैं CPU specifications की and start करते हैं i9 9900K से यह 8 core solar thread CPU है जिसका turbo frequency है 5 GHz बट यह 5 GHz turbo frequency most probably single core होगा जैसा कि coffee lake के CPU में भी होता है यानि कि सिर्फ एक ही core है जो की top turbo speed को hit करता है साथ ही जो एक बहुत बड़ा change किया है इस बार Intel ने वो है 9900K पे वो लोग यूज़ करेंगे TIM यानि कि thermal interface material ना कि पहले जैसा thermal paste और यह better heating control करने की capacity देगा Intel के CPU को इसके अलावा 9600K i5 में और 9700K को i7 में भी launch किया गया है तो i9 9900K में हमको 8 core solar thread मिलते हैं 3.6 GHz की base clock और 5 GHz का boost clock मिलता है साथ ही 95 watts के TDP पे आता है और इसके अंदर 16 MB का cache दिया हुआ है यह unlocked है और यह up to 40 PCI lane support करेगा Z390 platform जो की Intel का नया chipset है and इसका MSRP अभी तक confirmed नहीं है but it is supposed to be around 500 dollars तो इंडिया में आते आते it will be around 40,000 plus के price range पे इसके बाद हम लोग बात करते हैं जो दूसरा नया CPU launch wire that is the i7-9700K which is a direct successor to 8700K नाम के इसाब से 9700K 8700K का successor होना चाहिए but यहां ऐसा नहीं है यहां पे कुछ configuration changes है यहां पे हमको मिलते हैं art core and art threat there is no hyper threating साथ ही इसका base clock हमको same 9900K की तरह 3.6 GHz पे and boost clock जाता है 4.9 GHz साथ ही यह again 95 watts की TDP पे 12 MB cache है and unlocked रहेगा again 40 PCI lanes का support रहेगा and 375 से लेकर 400 dollars का MSRP है याने कि इंडिया में यह हम लोग expect कर सकते हैं 30 से 40,000 के बीच में फिर हम लोग बात करते हैं 9600K this is kind of 8600K because इसके अंदर जादा कुछ difference नहीं है same check or chat red है 95 watts की TDP है and base clock and boost clock में 100 MHz का boost दिया गया है यानि 3.7 GHz base clock and 4.6 GHz boost clock चाती इसके अंदर हमको 9 MB का cache मिलता है and 40 PCI lens ये भी support करेगा against E390 platform पे इसका price हमको 8600K के आसपासी में मिलना चाहिए में भी एक से 2,000 उपे उससे महंगा ही रहेगा तो ये Intel का ऐसा दाओ है जहां पे वो AMD का 2700X जो की अभी एक 8-core 16-thread CPU and बहुत अच्छे IPC के साथ 2nd generation Ryzen का product है उससे टकर देने के लिए उसने एक 8-core CPU को launch किया है now इसमें 2 ही नए CPU है because 9600K is equivalent to 8600K however configuration changes जो basically आए है वो है i9 9900K में and i7 9700K में इसके अलावा ये एक नई chipset पे launch होगा यानि की Z390 platform पे जिसके अंदर बहुत जादा differences नहीं है however इसके अंदर हमको CNVI Wi-Fi मिलता है Intel की तरफ से जो up till 1.73 GHz per second की speed पे जा सकता है and इसका channel width जो है वो बढ़के हो जाता है 160 MHz जो previously 80 MHz ही था साथ ही इसके अंदर हमको 6 USB 3.1 Gen 2 ports मिलते हैं जो की Z370 platform की बात करें तो जिसके अंदर maximum natively zero and third party interface को use करके दो तक use कर सकते थे now अभी तक के लिए सिर्फ इतना ही पता चला है I think 19th October is the date जहां पे हमको in CPUs का benchmarks वगरा and NDAs open होंगे जहां पे मैं इसको फिर और जादा अच्छे से cover करूंगा I think this is just interesting and बहुत मज़ा है का देखने में 9900K जो की पहला i9 CPU है वो 2700X से कैसे भीड़ेगा now AMD की तरफ से भी एक rumor यह आया था कि वो 2800X launch करेगा against this 9900K तो let's see what happens and वो क्या उतारता है 9900K के अगेस में because I am quite sure यह CPU काफी अच्छे तरीके से overclock होगा यह बहुत easily 5.4, 5.5 GHz हिट करेगा अगर आप इसको liquid cooler में use करेंगे that is very fast and वो इतना fast है जितना अभी तक का कोई CPU नहीं है that is why Intel इसको बोल रहा है the best gaming processor in the world तो दोस्तो आज के लिए इतना ही I hope आप लोग को यह news भी उतनी ही interesting लगी होगी जितनी मुझे अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आए तो do give it a thumbs up अगर नहीं पसंद आए तो dislike का बटन दबा दो subscribe करो मेरी चैनल को share करो मेरी चैनल को social media जैसे facebook, twitter and instagram पे मैं twitter and facebook पे regularly update करता हूँ अपने facebook page पे साथ ही PC gamers enthusiast group में join करने का link भी आपको नीचे मिल जाएगा अगर आप लोग को इस तरह की और वीडियो देखने है तो subscribe to my channel में तो अपने अगलो वीडियो में stay awesome, stay safe, stay sexy, peace out